नमस्कार, welcome to my channel Vismi kitchen में आपका स्वागत है। आज मैं बनाने वाली हूँ बासी चावल का खीर। तो चलिए इस प्रोसेस को देखते हैं कि कैसे बनाया है। ये बचा हुआ चावल है और वापस उसी कुकर में मैं ये चावल और पानी थोड़ा सा इसमें ऐड करके मैं सीटी लगाऊँगी। जब तक उधर चावल सीटी लगता है तब तक मैं इधर ड्राई फ्रूट्स को कट कर लेती हूँ। ड्राई फ्रूट्स को आप जो चाहे आप कट करिए। अगर आपको इसमें से कोई ड्राई फ्रूट्स स्किप करना है तो स्किप कर सकते हैं और ऐड करना है तो ऐड कर सकते हैं। ड्राई फ्रूट्स मैं पूरा कट कर ली हूँ। कुकर में चावल एकदम गीला हो चुका है और इसको करछुल की सहायता से मैं मसल दूँगी। फिर एक अलग भगोने में दूध लूँगी, दूध गर्म हो जाएगा, फिर मैं चावल डाल दूँगी और उसको थोड़ी देर तक पकाऊँगी। पकाने के बाद से इसमें मैं ड्राई फ्रूट्स डाल दूँगी। इसके अंदर छोटी इलायची पाउडर ऐड करूँगी। इसके अंदर मैं चीनी ऐड करूँगी। चीनी ऐड करने के बाद से मैं थोड़ा सा केसर को भिगो के रख लूँगी और जब खीर मेरा अच्छे से एकदम बन के तैयार हो जाएगा तो मैं इसके अंदर केसर डाल दूँगी। केसर डल चुका है और हमारा ये खीर बन के तैयार हो चुका है। अगर आपके घर बचा हुआ चावल हो तो आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करिएगा और मुझे बताइएगा कि ये रेसिपी कैसा लगा आपको।